बात करते हैं मैहर नगरपालका की जहां अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पद पर महिला प्रत्यासी को जीत मिली है। बात कर नगरपालका के पार्षदों और अध्यकार की एहम बैठक हुई और तस्वीरे सामने आई जिसमें महिलाओं के हकों में डांका डाला गया है। अध्यक्ष पद पर गीता सोनी तो उपाध्यक्ष पद पर सीतल तामरकार आसीन हुई है। मगर कारिभार और कानूनी हक पर पतियों ने डांका डालना सुरू कर दिया है। सीतल तो बैठक से ही नदारद रही और पती नितिन उनकी आसंदी पर आसीन रहे तो अध्यक्ष गीता सोनी के बगल में पती संतोस सोनी की कुरसी लगी और बैठक का संचालन पती नहीं किया। कानूनी हक रखने वाली गीता सिर्फ पुतला जैसे बनी बैठी रही। इस बैठक में सियमो सहीत परिशत के करमचारी मौजूद रहें। बकायदा भासन वाजी भी हुई और अध्यक्ष की हैसियत से संतोस ने बैठक को संबोधित भी किया और सभी के सहयोग की अपेल की है। हलगी इस मामले में जिम्मेदार अधिकारी कुछ बोलने को तयार नहीं हैं पर तस्वेरे साफ बया कर रही है कि निर्वाचित पत्नियां रबर स्टांप हो चुकी हैं और पती हकों में डाका डाल रहे हैं। आईए दिखाते हैं विराट 24 नूज के लिए 17 से जंपत मिस्त्रा के रिपोर्ट। चुरू करने जारे हैं जाकर 25 रूपय में प्रविव्यक्ती तिरंगा खरी चक्ता है। उसको रजी दी जाएगी साथ में तिरंगा लगाएंगे तभी हम जो है कि हमें अपने एक पेड़ा दाई एक नए भारत का निर्माड़ होगा। के लिए खराब बात नहीं होगे और सब लोग अपने मन से और आत्मा से 25 रूपय देने के लिए तयार हैं। सभी 25 रूपया दे करके तिरंगा लेंगे। जो वास्तित रूप से अगर नहीं खरिक पाता है तो दाई साथ अभी जो कह रहे थे तो हम लोगों के द्वारा भी यह विवस्ता होगी। शार्दा माता की, शार्दा मैया की।